तमेव माता च पिता तमेव तमेव बन्धु च सखा तमेव तमेव विद्या द्रविणं तमेव तमेव सर्वं मम देव देव। गीता अध्याय दो, श्लोक पाँच। गुरुन् हत्वा हि महानुभावान् श्रेयो भोक्तं भैक्षं हि लोके। हत्वार्थकामास्तु गुरुनेवे भुज्य भोगान् रुधिर प्रतिधान। इसमें अर्जुन कह रहे हैं कि ऐसे महापुरुषों को जो कि मेरे गुरु हैं, उन्हें मार देने की अपेक्षा इस संसार में भीख मांगकर जीना उचित है। भले ही सांसारिक लोभ के कारण वे गलत का साथ दे रहे हों, पर हैं तो मेरे गुरुजन ही। यदि उनका वध होता है तो हमारे भोग की प्रत्येक वस्तु उनके रक्त से सनी होगी। तात्पर्य, शास्त्रों के अनुसार ऐसा गुरु जो निंदनीय कार्यों में रत हो और विवेक शून्य हो तथाज्य है। दुर्योधन के से आर्थिक सहायता लेने के कारण भीष्म और द्रोण उनका पक्ष लेने के लिए जो है बाध्य थे। यद्यपि लेकिन केवल आर्थिक लाभ की वजह से उनका दुर्योधन का साथ देना कदापि उचित नहीं था। ऐसी दशा में वे आचार्यों वाला सम्मान खो बैठे थे, लेकिन किंतु अर्जुन के मन में फिर भी यही विचार आता है कि चाहे बेशक सांसारिक लोभ के कारण वह दुर्योधन का गलत का साथ दे रहे हों, बट लेकिन वे मेरे गुरु ही हैं, अतः उनका वध करके करना कदापि उचित नहीं है। उनके वध करके भौतिक लोभों का लाभों का भोग करने का अर्थ होगा रक्त से सने अवशेषों का भोग करना, मतलब हमारे भोग की प्रत्येक वस्तु उनके रक्त से सनी होगी। ऐसा वह कदापि नहीं चाहते थे। श्री परमात्मने नमः।